हेलो एवरीवन, पिछली क्लास में हम लोगों ने अनुमान के दो प्रकार, स्वार्थानुमान और परार्थानुमान की चर्चा की थी। अब हम लोग Trirupa-Liṁga देखेंगे, क्योंकि जब तक हम Trirupa-Liṁga यानी कि Three aspected logical mark को नहीं समझ लेते तब तक हम समझ नहीं सकते कि वास्तव में अनुमान की प्रक्रिया क्या होती है, कैसे होती है, अनुमान किस तरह से किए जाते हैं। तो ये थोड़ा धीरे-धीरे टेक्निकल होता जाता है, इसलिए हम Trirupa-Liṁga की चर्चा यहाँ पर करेंगे। तो Trirupa-Liṁga का मतलब हुआ कि जिस हेतु से, लिंग के कई सारे नाम हैं, ठीक है, लिंग को ही हम लोग हेतु कहते हैं, इसी को हम लोग साधन कहते हैं, ठीक है, इसी को लिंग कहा जाता है। इंग्लिश में इसके कई सारे नाम हैं, जैसे कि इसको हम लोग मार्क कहते हैं, Logic Mark कहते हैं और रीज़न कहते हैं, ठीक है। तो ये तीन रूप इसके क्या-क्या हैं, एक है पक्षधर्मता, अन्वय और व्यतिरेक। पक्षधर्मता का मतलब होता है अनुमेय सत्वम एव, लिंग का अनुमेय में होना ही चाहिए, यानी कि जो हेतु है। अब एक एग्जाम्पल ले लेते हैं ताकि आपको थोड़ा क्लियर हो जाए। जैसे कि मान लीजिए कि ये एक पर्वत है और पर्वत से धुआं निकल रहा है, आप यहाँ से जा रहे हैं, ठीक है, आपने देखा कि धुआं, स्मोक, कहाँ पर, हिल में। सो हिल पे स्मोक या माउंटेन पे स्मोक देखा आपने और आपने अनुमान किया कि वहाँ पे क्या है, फायर। यहाँ पर फायर के होने का अनुमान किया। तो इसमें तीन चीज़ें आपने यहाँ पे, अ, ली हैं। पहला क्या है कि ये जो हिल है वो बन गया हमारा पक्ष। तो जहाँ पर अनुमान की प्रक्रिया होती है उसे पक्ष कहते हैं। इसी पक्ष के लिए हम अनुमेय शब्द भी प्रयोग करते हैं। तो अनुमेय सत्वम एव यहाँ से आता है। तो इस हिल में हमारा ये जो स्मोक है वो क्या है, हेतु। हेतु उस हिल में होना ही चाहिए, ऐसा पक्षधर्मता कहता है। यानी जो पहला एस्पेक्ट है उस Trirupa-Liṁga का, वो ये कहता है कि हेतु को पक्ष में होना ही चाहिए, ठीक है। दूसरा, यहाँ ये जो स्मोक है वो हेतु, ये जो हिल है वो फायर, इतनी बात क्लियर हो गई। अ, ये जो हिल है वो, अ, पक्ष। अब ये जो फायर है, ये फायर क्या है, ये है हमारा साध्य। तो जिसकी सिद्धि करनी है वो साध्य, ठीक है।
और जिसके द्वारा सिद्धि करनी है वो हेतु, जहां पर सिद्धि करनी है वो पक्ष। इसी को हम थीसिस, प्रोबैंस और प्रोबैंडम कहते हैं, ठीक है। तो पहला पक्षधर्मता हो गया। दूसरा क्या है? सपक्षे एव सत्वम, सपक्ष में ही होना चाहिए। एव यहाँ पे बीच में लगा है तो इसका मतलब है सपक्ष में ही होना चाहिए, कहीं अन्य नहीं, मतलब विपक्ष में नहीं होना चाहिए। या असपक्ष को ही हम लोग, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? विपक्ष भी कहते हैं। तो हेतु को सपक्ष में ही होना चाहिए और असपक्षे च असत्वम एव, मतलब असपक्ष में नहीं होना ही चाहिए, मतलब नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अब आपके मन में सवाल उठेगा कि सपक्ष क्या है और असपक्ष क्या है। जब तक हम सपक्ष और असपक्ष को नहीं समझ लेते तब तक हम Trirupa-Liṁga को नहीं समझ सकते। तो जहां पर हम साध्य की सिद्धि करते हैं वो स्थान क्या है? पक्ष है। सपक्ष पक्ष के जैसा होता है, मतलब वहां पर भी क्या होना चाहिए? हेतु होना चाहिए। लेकिन सपक्ष का मतलब वो है, जैसे यहाँ पर पक्ष में फायर की सिद्धि करनी है तो फायर होगा पक्ष में, वैसे ही सपक्ष वह स्थान होता है जहाँ पर साध्य निश्चित रूप से पाया जाता है। अगर न्याय की भाषा में कहें तो न्याय कहता है निश्चित साध्यवान सपक्ष और निश्चित साध्याभाववान असपक्ष या विपक्ष। तो जहाँ पर निश्चित रूप से साध्य पाया जाता है उसे सपक्ष कहते हैं, और जहाँ पर निश्चित रूप से साध्य का अभाव पाया जाता है उसे असपक्ष या विपक्ष कहते हैं। तो हमारा साध्य क्या है? साध्य है अग्नि, ठीक है। तो सपक्ष और विपक्ष खोजने के लिए आपको देखना पड़ेगा कि अग्नि कहाँ पर निश्चित रूप से पाई जाती है, वो सपक्ष है। तो ऐसी जगह क्या है, जैसे कि महानस। महानस मतलब होता है किचन, रसोई घर, वहां पर निश्चित रूप से अग्नि पाई जाती है, इसलिए सपक्ष हो गया महानस। और असपक्ष क्या होगा? ऐसी जगह जहां पर निश्चित रूप से अग्नि नहीं पाई जाती है, तो ऐसा कोई स्थल ले लेते हैं जैसे कि झील या नदी, तालाब, कुआं, कुछ भी ले सकते हैं। तो ये हो गया आपका सपक्ष और ये हो गया आपका असपक्ष। अब आपको देखना है कि आपके लिंग का सपक्ष में ही होना निश्चित हो और आपके इस लिंग का असपक्ष में नहीं होना ही निश्चित हो। ये तीन बातें हम देखते हैं और इसी से तय करते हैं कि हमने जो लिंग लिया है, यानी जो हेतु लिया है, जो मार्क लिया है, Logic Mark, जिससे कि हम साध्य की सिद्धि कर रहे हैं किसी भी अनुमेय या पक्ष में, उसमें ये तीन बातें हैं या नहीं हैं। यदि ये तीनों एस्पेक्ट उसमें हैं तब हम उस हेतु को या उस लिंग को सद हेतु कहते हैं, और ऐसा हेतु ही सही अनुमान की प्रक्रिया कराता है। यदि ये इन तीनों में से इन तीनों में से यदि कोई भी एक या दो आस्पेक्ट नहीं मिला, यानी पक्षधर्मता मिली अन्वय व्यतिरेक नहीं मिले, या पक्षधर्मता और अन्वय मिला व्यतिरेक नहीं मिला, या इनमें से कुछ भी आप बना सकते हैं। तो इसका मतलब है कि तीनों के तीनों मिलने चाहिए, निश्चित होने चाहिए, तीनों निश्चित होने चाहिए एक साथ। ऐसा ना हो कि एक या दो कोई ना हो। अगर ऐसा होता है तो आपका हेतु दुष्ट हेतु हो जाएगा और आपकी जो अनुमान की प्रक्रिया है वो फैलासियस हो जाएगी, यानी कि वो गलत हो जाएगी, आपका अनुमान हेत्वाभास से ग्रसित हो जाएगा। इस पर हम डिटेल में आगे चर्चा करेंगे और सपक्ष, असपक्ष, पक्ष इत्यादि का जो टेक्निकल डेफिनेशन है न्याय बिंदु टीका में या Buddhist logic में, उसको भी अलग से डिस्कस करेंगे। फिलहाल इतना Trirupa-Liṁga को समझने के लिए। Thank you so much.